नमस्कार, स्वागत है आपको YouTube channel Finyoedge पे। अगर आप हमारे YouTube channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक ज़बरदस्त stock के बारे में जिसका नाम है hindalco. तो बहुत सारे जो है अभी जब हम लोगों ने रिसर्च किया तो बहुत सारे इन्वेस्टर्स जो है फिलहाल hindalco के stock को लेके बुलिश है और हम लोग को भी लग रहा है कि ये stock में आगे एक तेज़ी देखने को मिल सकता है। आगे आपके साथ शेयर करेंगे कि क्या टारगेट प्राइस हम लोग को लग रहा है फिलहाल ये stock को लेके। वीडियो पे पूरा बनी रही, कहीं पे भी स्किप मत कीजिए ताकि आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिल जाए। वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहेंगे कि अगर आपको एक trading and demat account open करना है एंजल ब्रोकिंग से तो उसका लिंक जो है हम लोगों ने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे देके रखा है। अगर आप हमारे यहाँ से अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको एक साल का AMC free मिल जाएगा, अकाउंट ओपनिंग भी फ्री है, ऑनलाइन प्रोसेस हो जाएगा। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, जरूर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अभी stock की बातें। यहाँ पे hindalco के बारे में अगर बात करेंगे तो अगर आप हमारे YouTube channel पे पुराना सब्सक्राइबर है तो आपको पता रहेगा कि जब stock का प्राइस 150 के नीचे था तभी भी हम लोगों ने जो hindalco के बारे में आपको टारगेट प्राइस दिया था और वो भी हिट हुआ था। तो इसका मतलब ये नहीं दोस्तों कि हम लोग कह रहे हैं कि जो भी stock का टारगेट प्राइस हम लोग दे या फिर स्टॉप लॉस दे उसी के मतलब उसमें ही जो है लेना चाहिए या फिर stock में बेचना चाहिए। हम लोग सिर्फ एक ओवरव्यू शेयर करते हैं कोई भी stock के प्राइस के बारे में। रिक्वेस्ट करेंगे जब आप stock खरीदते हैं खुद से एक बार जरूर रिसर्च कर लीजिए। तो अभी यहाँ पे देखेंगे तो 6 महीने से hindalco stock में 6 महीना पहले stock का प्राइस 124.85 चल रहा था। उसके बाद देखेंगे तो कंटिन्यूअसली stock में एक अपट्रेंड देखने को मिला है, कंटिन्यूअसली stock ने एक मजबूती दिखाया। और अगर हम लोग उसके बाद यहाँ पे देखेंगे 159 के आसपास stock ने एक डाउन ट्रेंड दिखाया, फिर से stock में एक अच्छा खासा मजबूती हम लोग को देखने को मिला है। तो 6 महीने से दोस्तों ये stock ने जो है एक अच्छा रिटर्न दिया है इन्वेस्टर्स को। और अगर हम लोग यहाँ पे देखते एक साल का भी इंफॉर्मेशन तो एक साल पहले stock का प्राइस 190.25 के आसपास चल रहा था और यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो stock में गिरावट आया था जब stock का प्राइस 105.50 पैसे के आसपास पहुंच गया था। तो यहाँ पे 6 महीने से अगर हम लोग देखते हैं तो stock में अच्छा खासा मजबूती भी देखने को मिला है और अच्छा रिटर्न भी दिया है ये stock ने। तो यहाँ पे अगर हम लोग एक मंथ का इंफॉर्मेशन देखते तो एक मंथ पहले stock का प्राइस अगर यहाँ पे देखेंगे तो 184.45 के आसपास चल रहा था। उसके बाद भी जो है यहाँ पे हम लोगों को एक ज़बरदस्त मजबूती ये stock में देखने को मिला है। अगर हम लोग देखते हैं यहाँ पे stock आप देख सकते हैं 176.50 पैसा एक डाउन ट्रेंड देने के बाद stock में अच्छा खासा मजबूती आया है। अगर 5 डेज का इंफॉर्मेशन देखते हैं तो 5 डेज पहले stock का प्राइस 212 पैसे के आसपास 212 रुपीज के आसपास चल रहा था। उसके बाद भी stock ने अच्छा रिटर्न दिखाया और एक दिन का इन्फॉर्मेशन देखते हैं तो एक दिन में भी अच्छा खासा रिटर्न दिया है। अगर हम लोग एक दिन पहले का देखते हैं open price, high price and low price, तो stock ओपन हुआ था 214.55 पैसे में, हाई प्राइस दिया है 220 रुपीज का एंड लो प्राइस दिया है 212.10 पैसे का।
एक दिन का अगर हम लोग देखते हैं कितना रिटर्न देखने को मिला है stock में या कितना लॉस, तो यहाँ पे देखने को मिल रहा है 0.16% का जो यहाँ पे रिटर्न देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे फिलहाल hindalco में जो है खरीद के रखना चाहिए, आगे ये stock में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो hindalco के बारे में अगर बात करते हैं तो हम लोग को पता है कि एक Indian aluminium and copper manufacturing company है और इसका जो सब्सिडरी कंपनी है बहुत ही बड़ा एक सब्सिडरी कंपनी है जिसका नाम है आदित्य बिरला ग्रुप। तो आदित्य बिरला ग्रुप का ये एक सब्सिडरी कंपनी जो है ये एक कंपनी है hindalco इंडस्ट्रीज। hindalco इंडस्ट्री का जो ओनर है वो आदित्य बिरला ही है। तो यहाँ पे अगर बात करेंगे तो हेडक्वार्टर मुंबई में है और एल्यूमिनियम एंड कॉपर इंडस्ट्री में बात करेंगे मैन्युफैक्चरिंग कॉपर। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग aluminium and copper manufacture industry के कंपनीज का बात करेंगे तो hindalco का नाम एक अच्छा खासा है और बहुत ही पुराना कंपनी है जो कि 62 इयर्स पुराना कंपनी hindalco. 1958 में ये कंपनी को बनाया गया था। तो कंपनी के हिसाब से भी अच्छा है एंड बहुत ही पुराना कंपनी है। हेड ऑफिस जो है मुंबई में है और अगर हम लोग एरिया सर्व की बात करते हैं तो वर्ल्ड वाइड जो है इसका एरिया सर्व देखने को मिल रहा है। प्रोडक्ट्स में जैसे कि हम लोग ने बताया आपको एल्यूमिनियम एंड कॉपर इसका प्रोडक्ट्स है और रेवेन्यू की भी बात करेंगे तो अच्छा खासा रेवेन्यू भी जनरेट होता है ये कंपनी का। एंड टोटल एसेट अगर 2019 तक बात करेंगे तो टोटल एसेट जो है 21 बिलियन डॉलर में लगभग जो है टोटल एसेट्स आता है। And parent company Aditya Birla है। तो बहुत ही बड़ा कंपनी का एक ये सब्सिडरी है और बहुत ही पुराना कंपनी है। और जैसे कि हम लोगों ने देखा है अभी 6 महीने से stock में एक अच्छा रिटर्न भी देखने को मिला है। तो अगर हम लोग लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं तो ये stock में आराम से जो है एक अच्छा खासा रिटर्न या फिर अच्छा खासा मजबूती देखने को मिल सकता है। और अगर शॉर्ट टर्म के लिए लेंगे तो भी इसमें एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि शॉर्ट टर्म के लिए stock में कितना टारगेट प्राइस रख के चलना है, जहां पे यहाँ पे ये stock में जो एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। तो यहाँ पे अगर बात करेंगे hindalco के बारे में तो अभी जैसे कि हम लोगों ने देखा है कंपनी के बारे में जो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर किया hindalco का एंड ग्राफ में जो हम लोगों ने इन्फॉर्मेशन देखा है तो यहाँ पे अच्छा खासा एक मजबूती हम लोग को देखने हुए मिल रहा है। तो चलिए अभी यहाँ पे एनएसई के साइट पे देख लेते हैं। हम लोग एनएसई की वेबसाइट पे आ गए दोस्तों। यहाँ पे तो एनएसई के साइट पे अगर आते हैं तो ट्रेडेड वॉल्यूम अगर देखते हैं तो वो है 38,00,318.12 का जो है ट्रेडेड वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, ट्रेडेड वॉल्यूम माफ कीजिए। एंड ट्रेडेड वॉल्यूम अगर देखते हैं तो वो 1,77,73,062, मतलब ट्रेडेड वॉल्यूम भी है यहाँ पे अच्छा खासा है। और हम लोग देखेंगे तो इसका जो प्राइस है ऐसा नहीं कि बहुत कम प्राइस है कि 100 के नीचे रुपीस का प्राइस है तो बहुत ज़्यादा ट्रेडेड वॉल्यूम है। यहाँ पे प्राइस भी एक अच्छा खासा प्राइस है जिसका अभी देखते हैं तो 214 रुपया 20 पैसे के आसपास ये ट्रेड हो रहा था। तो यहाँ पे ट्रेडेड वॉल्यूम भी जो है यहाँ पे एक ज़बरदस्त हम लोग को देखने को मिल रहा है। फेस वैल्यू की बात करेंगे तो 1.00 का फेस वैल्यू है, 52 का हाई प्राइस दिया है 227.25 पैसे का एंड 52 का लो प्राइस दिया है 84.90 पैसे का। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशन तो आप देख सकते हैं deliverable quantity gross across client level 41,34,272 का। तो जो क्वांटिटी stock में डिलीवर हुआ है वो बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे लग रहा है। And deliverable quantity to traded quantity अगर परसेंटेज निकालते हैं तो वो है 23.26% का। तो दोस्तों यहाँ पे एनएससी के डेटा में भी एक अच्छा खासा हम लोग को इन्फॉर्मेशन मिल गई ये stock के बारे में, फिलहाल ये stock में क्या चल रहा है और ये stock का डिलीवरी में क्या चल रहा है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो फिलहाल ये stock में जैसे कि हम लोगों ने देखा कि 2 दिन पहले का भी जो ग्राफ है एक दिन पहले का जहां पे 220 रुपये तक ये stock ने हिट किया है, तो हो सकता है फिर से ये stock में एक अच्छा तेजी देखने को मिले और ये stock जो है आराम से 226, 225 से लेकर 226 तक ये stock में देखने को मिले। अगर आपको ये stock में कुछ भी रिस्क नहीं लेना है और आप फ्रेश बाई कर रहे हैं तो फिलहाल जो ये stock में 221 तक एक टारगेट प्राइस रख के चल सकते हैं और या फिर 222 तक एक टारगेट प्राइस रख के चल सकते हैं। अगर आप थोड़ा समय तक वेट कर सकते हैं तो इसमें जो है 225, 26 तक भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे जो भी हम लोगों ने टारगेट प्राइस दिया है, ज़रूरी नहीं कि उसी टारगेट प्राइस के लिए आपको खरीदना है, और रिक्वेस्ट करेंगे खुद से एक बार ज़रूर रिसर्च कर लीजिए। और ये stock के बारे में फिलहाल हम लोगों ने स्टॉप लॉस का देखा नहीं है, बट स्टॉप लॉस रखना ये stock में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 6 महीने का जो हम लोगों ने यहाँ पे ग्राफ देखा है, stock जो है 150 के नीचे भी चला गया था। स्टॉप लॉस जरूर एक बार मेंटेन कर लीजिए stock में, और स्टॉप लॉस जो है जरूर एक बार मेंटेन कीजिए, क्योंकि यहाँ पे बीच बीच में गिरावट भी देखने को मिला है। फिलहाल जो हम लोग को टारगेट प्राइस लग रहा है ये stock के बारे में वो हम लोगों ने शेयर किया आपके साथ। अगर आप stock खरीदते हैं खुद से एक बार जरूर रिसर्च कर लीजिए। वीडियो को यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। वीडियो बनाने का मकसद यही था कि hindalco stock के बारे में जो अपडेट है वो आपको शेयर करने के लिए। आशा करते हैं जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।